Class nine chapter area of parallelogram and triangle. इस चैप्टर में हम area of parallelogram and triangle की कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ को जानेंगे और देखेंगे कि किस किस तरीके से एरिया वेरी करता है और किस किस कौन कौन से ऑब्जेक्ट का एरिया इक्वल होगा और वो कौन सी प्रॉपर्टी हैं जिनको देखते हुए हम कह सकते हैं कि ये एरिया इक्वल होंगे। और साथ ही हम कुछ फॉर्मूले भी ड्राइव करेंगे parallelogram और ट्रायंगल के एंड ट्रेपेजियम और डिफरेंट टाइप ऑफ parallelogram के, जिनकी मदद से हम उनका एरिया फाइंड कर सकते हैं और वो क्या कंडीशंस होती हैं जिनकी मदद से हम कह सकते हैं कि इनका एरिया इक्वल है। सबसे पहले हम समझते हैं प्लेनर रीजन क्या होता है। प्लेनर रीजन वो रीजन होता है जो कि एक क्लोज फिगर अपने अंदर बाउंड करके रखती है। वो रीजन जो एक प्लेन फिगर के अंदर बाउंडेड होता है उसे प्लेनर रीजन कहते हैं और एरिया उसका मैग्नीट्यूड होता है। The magnitude of measure of the planar figure enclose by a close figure. जो एक क्लोज फिगर के द्वारा जो प्लेनर रीजन कवर किया है उसका मैग्नीट्यूड कितना है उसे हम एरिया कहते हैं। कॉन्ग्रुएंट फिगर्स, कॉन्ग्रुएंट फिगर्स कौन सी फिगर्स होती हैं? कॉन्ग्रुएंट फिगर्स ऐसी फिगर्स होती हैं जिनका शेप एंड साइज सेम होता है और साथ ही दो कॉन्ग्रुएंट फिगर का एरिया भी सेम होता है। If two congruent figure are cut and one of them superimpose on other, then each figure cover each other completely. Mean to say हम अगर दो कॉन्ग्रुएंट फिगर्स को लें और दोनों फिगर्स जो कॉन्ग्रुएंट हैं उन्हें एक दूसरे पर रखें तो ऐसी कंडीशन में वो दोनों फिगर्स एक दूसरे को कम्प्लीटली ओवरलैप कर लेंगी। अब हम चलते हैं कुछ यूक्लिडियन एरिया ऑफ एक्सियम पर। पहला existence of postulate. Existence of postulate क्या कहता है, इसे पढ़ते हैं। Corresponding to each polygon P lying in a plane there exist a real number in which area greater than zero. Mean to say एक प्लेनर रीजन, एक किसी भी पॉलीगॉन के अंदर जो उसका प्लेनर रीजन है उसका मैग्नीट्यूड जो एरिया है वो कभी भी जीरो नहीं हो सकता। वो उसकी कुछ एरिया की वैल्यू जो होगी प्लेनर रीजन की वो जीरो से हमेशा ज़्यादा होगी। इसी तरीके से डोमिनेंस पोस्टुलेट क्या कहता है, अगर दो रीजन है R one and R two और आर वन जो है are to का एक पार्ट है, that is R one is a part of R two, तो ऐसी कंडीशन में जो एरिया ऑफ आर वन है वो एरिया ऑफ are to से कभी बड़ा नहीं हो सकता। वो एरिया आर वन के एरिया से are to का एरिया बराबर हो सकता है लेकिन कभी बड़ा नहीं हो सकता। Postulate of identity mean to say ऐसे दो एरिया, दो planar region R one and R two जिनमें कोई पॉइंट मिक्स नहीं करता या मैच नहीं करता और वो ओवरलैप रीजन नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में हम उन दोनों का एरिया का टोटल जो होता है वो सेपरेटली उन दोनों को ऐड करके निकाल सकते हैं। जैसे area of R one and R two is equal to separately area of R one plus area of R two. And in the adjoining figure, जैसे हम हमें दे रखी है A B C D, A B C D जो हमें फिगर दे रखी है, इसमें एक क्वाड्रेट बना है। हम उस क्वाड्रेट के एरिया को मानते हैं आर, और इसमें हम एक डायगोनल बी डी क्रिएट करके दो एरिया में कन्वर्ट किया आर वन आर टू। हम देख सकते हैं इन दोनों में कोई पॉइंट मैच नहीं करता, इस वजह से हम दोनों को सेपरेटली ऐड करके एरिया ऑफ क्वाड्रेट फाइंड कर सकते हैं। जैसे एरिया ऑफ आर वन या area of quadrilateral A B C D is equal to area of triangle A B D and B D C, और that is area of quadrilateral R, तो R and area of triangle A B D R one and area of triangle B D C R two. तो फॉर्मूला हमारा जो एरिया में निकला total area of quadrilateral to area of R equal to area of R one plus area of R two. Second, congruence postulate. Congruence postulate क्या कहता है? जैसा कि हमने अभी आपको बताया था तो कुछ देर पहले, अगर R one and R two दो कॉन्ग्रुएंट फिगर हैं तो उनके एरिया भी इक्वल होंगे। मीन से R one is congruent to R two, then this implies that area of R one is equal to area of R two. लेकिन इसका उल्टा ट्रू नहीं हो सकता। मीन से अगर किन्हीं दो फिगर्स का एरिया इक्वल है तो वो ज़रूरी नहीं है कि वो कॉन्ग्रुएंट हों। जैसे कि हम एक स्क्वायर देखते हैं, स्क्वायर की एक साइड होती है और उसका साइड है फोर, तो उसका एरिया होगा फोर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन। इसी, इसी तरीके से हम दूसरा एक रेक्टेंगल लेते हैं जिसकी एक जो लेंथ है वो एट है और ब्रेथ है उसकी टू है, तो उसका भी एरिया सिक्सटीन है। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं एक रेक्टेंगल जिस, जिसकी साइड फोर है और नहीं, एक स्क्वायर जिसकी साइड फोर है और एक रेक्टेंगल जिसकी साइड एक साइड एट और एक साइड टू है, वो दोनों की लेंथ इक्वल नहीं है, फिर भी उनकी एरिया इक्वल है। इस बात को हम देख के कह सकते हैं कि एरिया इक्वल होने से हम ये नहीं कह सकते कि वो दोनों फिगर कॉन्ग्रुएंट भी होंगी, लेकिन अगर दो फिगर कॉन्ग्रुएंट्स हैं तो उनका एरिया इक्वल होगा। इस तरीके से figure on the same base and between same parallel, दो फिगर जो कि सेम बेस और सेम पैरेलल में होंगी, वो कब हम कहेंगे कि दो फिगर सेम बेस और सेम पैरेलल के बीच में होंगी? तो हम दो फिगर को same base and same parallel में तब कह सकते हैं जब वो दोनों फिगर्स का बेस सेम हो एंड सेम बेस की अपोजिट वर्टेक्स जो हैं वो एक सेम पैरेलल लाइन पर लाई कर रही हों। जैसा कि हम एक फिगर देख सकते हैं, जैसे हमारे पास दो पैरेलल लाइंस हैं A B and C D.
या A B and X Y ले लेते हैं उसे। हम देख सकते हैं एक figure A B C and A B D दोनों ही का कॉमन बेस ए बी है and common base A B होने के साथ साथ इन दोनों का कॉमन पॉइंट जो है, जो जो अपोजिट वर्टेक्स है वो सेम पैरेलल एक्स वाई पर लाई करते हैं सी एंड डी। तो इस वजह से जो हमारी figure A B C and A B D are in same base and between same parallel, दोनों ट्रायंगल्स हैं और दोनों सेम बेस एंड सेम पैरेलल के बीच में आते हैं। इसी तरीके से एक दूसरी फिगर देखते हैं हम, इसमें हमारा एक क्वाड्रिलेटर है A B C D and दूसरा है ए बी ई एफ, दोनों का सेम बेस है ए बी एंड दोनों ही same parallel line D E पर इनके अपोजिट वर्टेक्स आते हैं। तो इसलिए quadrilateral A B C D and A B E F are in same parallel and in between same base. Now हम थर्ड फिगर देखते हैं, हमारे पास एक क्वाड्रिलेटर है A B C D and एक रेक्टेंगल है ए बी एच। जो ए बी सी डी है और जो क्वाड्रिलेटर है और ए बी एच है, उन दोनों का सेम बेस है ए बी एंड उनके अपोजिट पॉइंट ट्रायंगल और स्क्वायर क्वाड्रिलेटर के same base and same parallel पर उसके अपोजिट पॉइंट भी आते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं triangle and quadrilateral are in same base and same parallel. हम दूसरी फिगर देखते हैं, हम देखते हैं एक फिगर लेते हैं ए बी डी एंड दूसरी लेते हैं ए ई डी। हम इसमें देख सकते हैं कि इस ये दोनों पैरेलल के बीच में है, सेम पैरेलल के बीच में है और उनके अपोजिट वर्टेक्स सेम पॉइंट पर लाई करते हैं, लेकिन इनकी जो लाइंस हैं वो सेम बेस पर नहीं है, इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि the line are same base and same parallel. इसी तरीके से हम यहाँ एक क्वाल-, क्वाड्रिलेटर देखते हैं A B C D and एक ट्रायंगल देखते हैं ए बी क्यू, इसके opposite vertex same parallel and same and between same parallel हैं, लेकिन इनका सेम बेस नहीं है। इसी तरीके से हम एक क्वाड्रिलेटर देखते हैं जो है A B C D and P Q R S, ये दो, इन दोनों के जो अपोजिट वर्टेक्स हैं वो same, same point same vertex पर लाई करती हैं, सेम पैरेलल पर लाई करती हैं और दोनों ही क्वाड्रिलेटर सेम पैरेलल के बीच में हैं, लेकिन इनके जो बेस है वो सेम नहीं है, इसलिए it is not same base and हम कह सकते हैं इनको। इसे अब इन फिगर्स को देखते हैं हम, जैसे मैं देखा A B C and A P B, हम देख सकते हैं इनका सेम बेस है, इस फिगर में सेम बेस तो है, लेकिन ये दोनों पॉइंट जो हैं सेम पैरेलल के बीच में नहीं है। इसी तरीके से P Q R S, P Q R S में And P Q M N में सेम बेस है लेकिन सेम वर्टेक्स पर लाई नहीं करते। उसी तरीके से P Q R S, P Q R S and R S T B, R S T B जो है उसमें भी हम देख सकते हैं सेम बेस है लेकिन सेम पैरेलल नहीं है। इन सबको देखते हुए हमने जाना कौन सी फिगर होती है सेम बेस और सेम पैरेलल में होती है। तो अब हम देखते हैं कि कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिन्हें हम कह सकते हैं कि वो प्रॉपर्टीज़ एक क्वाड्रिलेटरल के अंदर होती हैं जब वो सेम बेस और सेम क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल इनके बीच में होती हैं, रिलेशन कौन से होते हैं उनके बेसिस पे हम कुछ थ्योरम करते हैं। Theorem one, parallelogram on the same base and between the same parallel have equal area. दो parallelogram जो सेम बेस और सेम पैरेलल के बीच में होते हैं उनका एरिया इक्वल होता है। ये थ्योरम वन, थ्योरम वन को हमें प्रूव करते हैं। इसके लिए हमें एक parallelogram दे रखा है A B C D and A B E F, इन दोनों का सेम बेस ए बी है and between the same parallels A B and F C, और सेम पैरेलल जो हैं ए बी और एफ सी दोनों के, हमें प्रूव करना है area of parallelogram A B C D is equal to area of parallelogram A B E F. जो area of parallelogram A B C D है वो area of parallelogram A B E F के बराबर होगा। तो इसे प्रूव करने के लिए हमने क्या किया, हमने दो ट्रायंगल्स दिए, triangle A D F and triangle B C E. तो इसमें हम देख सकते हैं A D is equal to B C, A D and B C दोनों आपस में इक्वल हैं क्योंकि अपोजिट साइड ऑफ parallelogram है। जैसे कि angle A D F and B C E, A D F and B C E जो है कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हैं, तो पैरेलल लाइन के बीच में कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं, इसलिए ये दोनों भी इक्वल हो गए। इसी तरीके से D F is equal to C E, D F and C E भी इक्वल हैं, हमें प्रूव कर दिया है। जैसे कि हमें पता है कि D C and E F equal हैं, D C and E F equal हैं because E equal to A B, दोनों ए बी इक्वल हैं। एंड तो हमने क्या किया, एफ सी दोनों में सब्ट्रैक्ट किया, जब हमने दोनों में से एफ सी सब्ट्रैक्ट कर दिया तो D F become equal to C E. तो why this we can say that triangle A D F become congruent to triangle B C E by S S criteria. जब हमने बताया था दो फिगर्स जिनका जो कॉन्ग्रुएंट होती हैं उनका एरिया भी इक्वल होता है, तो हम कह सकते हैं area of A D F become equal to area of B C E. Now अब देखिए हम area of triangle A B C D को डिवाइड करते हैं area of triangle A D F and area of quadrilateral A B C F. अब देखिए हमने जैसा पता था कि area of ट्रायंगल जो है ए डी एफ इक्वल है area of triangle B C E, तो हमने area of triangle B C E रख दिया। और जब हम देखते हैं area of triangle B C E plus area of quadrilateral A B C F, तो ये बराबर होता है area of parallelogram A B E F. तो हम कह सकते हैं कि area of parallelogram A B C D is equal to area of parallelogram A B E F, hence prove हो गया। इसी की तरह a parallelogram and rectangle on the same base and between the same parallel also have equal area. अब parallelogram हो रेक्टेंगल हो, वो भी अगर सेम बेस और सेम पैरेलल के बीच में होते हैं तो उनका एरिया भी इक्वल होगा, क्योंकि एक रेक्टेंगल भी एक parallelogram ही होता है। अब देखिए बेस एंड एल्टीट्यूड। बेस क्या होता है? Any side of the parallelogram called the base. हम किसी भी साइड को बेस कह सकते हैं। बेस मतलब कि आधार जिस पर वो रखा हुआ है, और हम किसी साइड को भी आधार मान सकते हैं एक parallelogram के अंदर। एंड एल्टीट्यूड जो होता है perpendicular line from the base. एक बेस से जो परपेंडिकुलर लाइन होती है उसे हम उसका एल्टीट्यूड कहते हैं। जैसे हमारा ये parallelogram दे रखा है A B C D, A B C D में जब हम ए बी को बेस मानते हैं तो हमारा एल्टीट्यूड डी एल बनता है। उसी तरीके से जब हम बी सी को हम एल्टीट्यूड मा-, बेस मानते हैं हमारा एल्टीट्यूड डी एम बनता है। तो इस तरीके से अब हम चलते हैं थ्योरम नंबर टू पर। थ्योरम नंबर टू क्या कहता है? Area of parallelogram is equal to the product of any side and its altitude. Mean to say simple हम बोलें तो जो एरिया ऑफ parallelogram होता है वो इक्वल होता है बेस इंटू हाइट के। तो हमें गिवन क्या है, हमें दे रखा है ए बी सी डी एक parallelogram है और ए बी उसका बेस है and A L is corresponding height और एल्टीट्यूड है। तो हमें क्या प्रूव करना है? हमें प्रूव करना है area of parallelogram A B C D is equal to base into height. हमारा बेस हमने माना है ए एल, बेस हमने माना ए बी और हाइट माना है हमने ए एल। कंस्ट्रक्शन में क्या किया? कंस्ट्रक्शन में किया हमने बी एम ड्रॉ किया इस तरीके से जो परपेंडिकुलर हो डी सी पर। अब देखिए हम क्या कर सकते हैं इसमें, हम यहाँ पे देख सकते हैं हमारी कंस्ट्रक्शन की वजह से एक रेक्टेंगल और एक parallelogram दोनों same base and same parallel के बीच में आ रहे हैं। Parallelogram A B C D and rectangle A B M L are on the same base and in between same parallel lines A B and L C. तो इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि area of parallelogram A B C D become equal to area of rectangle A B M L. और एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता है बेस इंटू हाइट, तो बेस इंटू हाइट होता है तो हमारी इसकी बेस है ए बी और उसकी हाइट है ए एल। तो इस वजह से एरिया ऑफ parallelogram हो गया A B equal to base और A L equal to altitude और हाइट, तो बेस इंटू हाइट कह सकते हैं हम, या बेस इंटू एल्टीट्यूड कह सकते हैं। Theorem number 3, parallelogram on equal base and between same parallel also have equal area. Mean to say ऐसे parallelogram जिनका सेम बेस हो और इक्वल एरिया हो, वो दोनों भी इक्वल होते हैं, उनका एरिया भी इक्वल होता है। हमें प्रूव करना है और हमें क्या क्या दे रखा है, हमें दे रखा है A B C D and P Q R S दो parallelogram है जिनका बेस इक्वल है, इक्वल बेस है A B and P Q and same parallel A Q and B R है। तो हमें प्रूव करना है इसमें area of parallelogram A B C D is equal to area of parallelogram P Q R S. Construction क्या किया हमने, कंस्ट्रक्शन किया हमने A L perpendicular D R and P M perpendicular to D R. Proof करना है, प्रूफ देखते हैं, जैसे A B is parallel to D R and A L is perpendicular to D R and P M is also perpendicular to D R. इस वजह से हम कह सकते हैं पैरेलल लाइन के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो इक्वल होता है, इस वजह से A L and P M equal हो जाएँगे। And area of parallelogram A B C D क्या हुआ, तो फिर हमारा एरिया ऑफ parallelogram हुआ उसका बेस ए बी और उसकी हाइट ए एल। अब जैसा कि हमें पता है जो ए बी है, जो बेस है वो पी क्यू के बराबर है और ए एल जो है हमारा पी एम के बराबर है। तो हमने P Q into P M रखा तो हमें area of parallelogram P Q R S मिलता है। तो हम कह सकते हैं इट इज़ ट्रू। इस तरीके से इस थ्योरम का कन्वर्ज भी होता है। कन्वर्ज क्या है, parallelogram on the same base and having equal area will be in same parallel. Mean से ऐसे दो parallelogram जिनका एरिया इक्वल होता है और सेम बेस होता है, वो दोनों का एरिया जो या वो दोनों जो parallelogram होंगे वो सेम पैरेलल के बीच में लाई करेंगे। हमें गिवन है two parallelogram A B C D and A B M N जो कि सेम बेस ए बी पर हैं and area of parallelogram A B C D जो है area of parallelogram A B M N के इक्वल है। हमें प्रूव करना है D C N M is straight line parallel to A B, that is C N is parallel to A B. हमें सिंपल भाषा में कहना है सी जो ए बी और सी एन है वो आपस में पैरेलल हैं। कंस्ट्रक्शन करने के लिए हमने सी पी को लाइन ड्रॉ किया जो ए बी से perpendicular, N Q line draw की जो ए बी से परपेंडिकुलर है। अब प्रूफ देखिए, जैसा कि पता है हमें कि C P perpendicular to A B and N Q is perpendicular to ए बी दोनों ही परपेंडिकुलर हैं, तो हम कह सकते हैं C P parallel to N Q. ऐसा क्यों? क्योंकि line perpendicular to same base are parallel. ऐसी दो लाइन जो कि सेम बेस से परपेंडिकुलर होती हैं वो आपस में पैरेलल होती हैं, क्योंकि नाइन्टी नाइन्टी डिग्री बनता है करस्पॉन्डिंग एंगल। तो इस तरीके से area of parallelogram A B C D हमें दे रखा है, area of parallelogram A B C D is equal to area of parallelogram A B M N given है ये हमको। हमें पता है area of parallelogram A B C D और area of parallelogram A B C में किसके बराबर होता है, that is equal to base into height. तो बेस ए बी सी डी के लिए होता है A B into C P और ए बी एम एन के लिए एरिया निकलता है A B into N Q. A B A B cut होने पर बचता है C P into N Q, और जैसा हमें पता है C P is parallel to N Q, C P is parallel and also C P and N Q also equal. तो कह सकते हैं C P Q N is a parallelogram, C P, C P Q N एक parallelogram हो गया और C P Q N parallelogram हुआ, तो हम कह सकते हैं जो सी एन है वो पैरेलल है पी क्यू के, तो सी एन पैरेलल होगा ए बी के, सी एन ए बी के भी पैरेलल होगा। तो इस वजह से हम कह सकते हैं parallelogram A B C D and parallelogram A B M N are in same base and between same parallel lines. Theorem five, theorem five कहती है अगर जो एक parallelogram है उसका डायगोनल होगा तो डायगोनल जो हुआ वो एक parallelogram को टू इक्वल ट्रायंगल्स में बाइसेक्ट करेगा। हमें क्या दे रखा है, गिवन क्या हमें, हमें दे रखा है ए बी सी डी एक parallelogram है और जिसमें B D is a diagonal, जो जिसमें कि बी डी एक डायगोनल है। हमें प्रूव करना है area of triangle A B D is equal to area of triangle C B D. तो देखिए in triangle A B D and C B D हम देखते हैं A B is equal to C D क्योंकि अपोजिट साइड्स ऑफ parallelogram है, and A D equal to C B ये भी अपोजिट साइड ऑफ parallelogram है, and B D is equal to B D that is common. तो triangle A B D is congruent to triangle A C D by triple S criteria, triple S criteria use करते हुए। तो इस बात से क्या साबित होता है तो area of triangle A B D जो है वो इक्वल है area of triangle C B D के। इसी तरीके से area on triangle same base and between same parallel are equal area. Mean to say ऐसे दो ट्रायंगल जो कि सेम बेस और सेम पैरेलल के बीच में होते हैं तो उनका भी एरिया इक्वल होता है। हमें क्या दे रखा है, हमें दे रखा है two triangle A B C and D B C, इन दोनों में सेम बेस बी सी है and between same parallel line B C and A D में आते हैं। हमें प्रूव करना है area of triangle A B C is equal to area of triangle B D C. Construction में किया हमने बी को ड्रॉ किया in such a manner जैसे कि बी ई और सी ए पैरेलल रहें, B E and C A आपस में पैरेलल हो जाएं एंड मीट किया हमने डी ए तक, उन्हें डी ए तक मीट किया, फिर अगर दूसरी लाइन के लिए और उन्हें प्रोड्यूस किया ई तक एंड थ्रो सी और सी के द्वारा हमने फिर से ऐसी line C F and B D जो कि सी एफ को ड्रॉ किया जो कि बी डी से पैरेलल है और मीटिंग एट एफ और हमने उससे ए डी को ज्वाइन किया। ये हमारा कंस्ट्रक्शन था। इसके बाद हमने क्या किया, हम यहाँ देख सकते हैं कि क्वाड्रिलेटरल बी सी ए ई बना हमारा, और जिसमें कि हम देख सकते हैं B E parallel to C A है और E A parallel to B C है। तो इसमें अपोजिट साइड जो होती हैं पैरेलल हो रही हैं, तो इस वजह से बी सी ए ई एक parallelogram हो गया। उसी तरीके से एक quadrilateral B C F D, B C F D जो है वो भी एक क्वाड्रिलेटरल है जिसमें कि सी एफ पैरेलल है बी डी के एंड डी एफ पैरेलल है बी सी के। तो इस वजह से अपोजिट साइड पैरेलल होने की वजह से बी सी एफ डी भी एक parallelogram हो गया। तो इस बात से हम कह सकते हैं कि B C A E and B C F D ऐसे parallelogram हैं जो कि सेम बेस में है और सेम पैरेलल में है। तो इसका मीन ये हुआ कि इन दोनों का एरिया भी इक्वल होगा। तो mean to say area of parallelogram B C A E become equal to area of parallelogram B C F D. अब देखिए, जैसा कि हमें पता है डायगोनल ऑफ parallelogram, जो डायगोनल होता है parallelogram का वो एरिया को इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। तो इसलिए area of triangle A B C जो होगा हाफ होगा area of parallelogram B C A E के, और similarly area of triangle B D C B D C जो होगा उसका one upon two area of, of parallelogram B C F D के बराबर होगा। तो हमने इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन सेकंड और इक्वेशन थर्ड को यूज करते हुए हम कह सकते हैं area of triangle A B C become equal to area of triangle B D C. A B C और बी सी बी डी सी का एरिया इक्वल हो गया। इसी के बाद हम नेक्स्ट टर्म पे चलते हैं। तो area of triangle is equal to one upon two base into height. हमें क्या दे रखा है, हमें दे रखा है ए बी सी एक ट्रायंगल है जिसमें B C base and A L उसका हाइट है। हमें प्रूव करना है area of triangle A B C is equal to one upon two B C into A L. Construction करना है हमें, construction through A and C. A and C से हमें कंस्ट्रक्शन करना है, draw A D and parallel to B C and हमें इसमें प्रूव करना है कि area of triangle is equal to one upon two base into height होता है। तो हमने कंस्ट्रक्शन किया, हमने पॉइंट ए से एंड सी से लाइन ड्रॉ की, जो कि ए डी के पैर, ए डी ऐसी लाइन ड्रॉ की जो कि A D and B C parallel हो जाएं and C D and B A आपस में पैरेलल हो जाएं, और वो इंटरसेक्ट करा दी हमने पॉइंट डी पर। तो अब हम जा-, जैसे जानते हैं ए डी पैरेलल है बी सी से और सी डी पैरेलल है ए बी से, तो इसलिए बी सी डी ए एक parallelogram हो गया। और जैसा कि हमें पता है कि बी सी डी ए एक parallelogram है और उसका डायगोनल ए सी है, और जो parallelogram का डायगोनल होता है वो दो इक्वल पार्ट में, दो इक्वल एरिया में डिवाइड करता है। तो area of triangle A B C become equal to one upon two area of triangle B C D A. तो जैसा हमें पता है एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल होता है बेस इंटू हाइट, तो बेस है बी सी एंड हाइट है ए एल। तो area of triangle A B C one upon two into B C into A L. तो हम कह सकते हैं एरिया ऑफ triangle क्या हुआ, one upon two A B C equal to base and A L equal to height. तो area of triangle is equal to one upon two base into height. Next theorem, if the triangle and parallelogram are on the same base and between the same parallel, then the area of triangle become equal to half of area of parallelogram. मतलब कि अगर दो triangle, दो एक triangle और एक parallelogram सेम बेस और इनकी सेम पैरेलल लाइन के बीच में लाई करते हैं, तो जो एरिया ऑफ triangle है वो हाफ होगा एरिया ऑफ parallelogram. तो देखिए हम इसमें क्या, हमें गिवन क्या है, ए बी सी एक triangle है और parallelogram है बी सी डी ई, जो कि सेम बेस और सेम पैरेलल के बीच में लाई करते हैं। तो हमें प्रूव क्या करना है, area of triangle A B C is equal to one upon two area of parallelogram B C D E. Construction में किया, कंस्ट्रक्शन में हमने ड्रॉ किया A L perpendicular to B C and meet B C in L. हमने कंस्ट्रक्शन में A L perpendicular to B C draw किया और हमने बी सी को इन एल तक ड्रॉ मीट कर दिया। एंड जो हमारा डी एम है, हमने D M is perpendicular to B C, D M को हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया बी सी तक और हमने बी सी को एम, एम तक प्रोड्यूस किया। तो इसके बाद हम देखते हैं क्या होता है कि हम देख सकते हैं बी सी एंड ए डी आपस में पैरेलल हैं and A L and D M भी आपस में इक्वल हैं। तो एरिया ऑफ triangle हमने भी निकाला था one upon two base into height. तो वन अपॉन टू इसमें हमारा बेस बी सी है और हाइट ए एल है। और जैसा कि हम देख सकते हैं जो बी सी है हमारा बी सी तो बी सी रहेगा, लेकिन A L, A L and D M आपस में इक्वल है क्योंकि वो दोनों same base and same parallel के बीच में है, तो इसलिए A L and D M are equal. Therefore A L की जगह हमने डी एम रखा तो area of triangle A B C become equal to one upon two B C into D M. तो area of triangle A B C is equal to one upon two area of parallelogram B C D E. तो ये बात प्रूव होती है इसी बात से, अगर सेम बेस और सेम पैरेलल के बीच में होगा तो एरिया ऑफ ट्रायंगल अगर होगा तो वो हाफ होगा एक parallelogram के। Second हम two triangle having the same base and equal area lie between same parallel line. Mean to say दो ट्रायंगल अगर सेम बेस और सेम पैरेलल अगर और उनका एरिया भी इक्वल है, सेम बेस है और एरिया भी इक्वल है, तो सेम पैरेलल में लाई करेंगे। तो देखिए हमें क्या क्या दे रखा है, हमें दे रखा है दो ट्रायंगल हैं जो कि सेम बेस पे हैं, ए बी पर हैं, and area triangle A B C और area of triangle A B D आपस में इक्वल हैं। हमें प्रूव करना है C D is parallel to A B, C D और ए डी आपस में पैरेलल हैं। कंस्ट्रक्शन हमने किया, कंस्ट्रक्शन में हमने क्या ड्रॉ किया, हमने C P perpendicular to A B, C P को हमने perpendicular to A B draw किया and D Q perpendicular to A B और डी क्यू को ए बी के परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया। अब देखिए प्रूफ हम देखते हैं, जैसा कि हमें पता है C P is perpendicular to A B and D Q is perpendicular to A B and also C P is parallel to D Q. C P जो है पी क्यू के पैरेलल है क्योंकि परपेंडिकुलर लाइन जो होती है पैरेलल होती हैं इन बिटवीन सेम बेस। और मैं ये भी देखा है area of parallel, area of triangle A B C and area of triangle A B D equal है, तो हमें मिलता क्या है one upon two A B into C P is equal to one upon two A B into D Q. और जैसा हमें पता है कि C P and D Q तो परपेंडिकुलर लाइन है तो वो दोनों आपस में इक्वल होंगी, तो इस वजह से क्योंकि one upon two, one upon two cut गया और A B, A B same base था वो भी हट गया, तो C P equal to D Q में मिला। तो हम क्या कर सकते हैं, हमें यहाँ पे दिखता है C P and D Q में पैरेलल थे and C P and D Q भी इक्वल हमने प्रूव कर दिए। तो जैसा पता था अगर एक पेयर पैरेलल एंड इक्वल मिलता है हमें किसी भी क्वाड्रिलेटरल में, वो क्वाड्रिलेटरल parallelogram हो जाता है। तो हम कह सकते हैं C P Q D is a parallelogram. तो सी पी क्यू डी एक parallelogram है, तो C D and P Q parallel हैं and C D is also parallel to A B. C D जब पी क्यू के पैरेलल है तो सी डी ए बी के पैरेलल भी होगा। तो इस बात से ये प्रूव होता है कि अगर दो ट्रायंगल सेम बेस के बीच में लाई करते हैं और उनका एरिया इक्वल होता है तो वो दोनों आपस में पैरेलल होंगे।
इसी तरीके से next theorem, theorem 10, if two triangle have equal area and one side of triangle is equal to another side, then their corresponding altitude become also equal to one another. तो देखते हैं हम कैसे करते हैं। हमें दे रखा है ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल डी ई एफ में area of triangle A B C is equal to area of triangle D E F and B C is equal to E F. तो हमें प्रूव करना है altitude A L and altitude D M in triangle A B C and in triangle D E F में इक्वल है। तो प्रूफ देखते हैं। हमें हमारे पास area of triangle A B C है one upon two, B C is the base and height A L. Formula होता है area of triangle one upon two base into height, and area of triangle D E F equal to one upon two into E F into D M. और जैसा कि मैं दे रखा है area of triangle A B C is equal to area of triangle D E F, तो इससे हमारा सेम बेस था, B C and E F आपस में इक्वल थे और one upon two, one upon two cut होने के बाद A L become equal to D M, A L और डी एम आपस में इक्वल हो गए। तो इससे हमें पता, पता चला altitude A L become equal to altitude D M. Hmm, area of trapezium, area of trapezium में प्रूव करना है कितना होता है। हमें प्रूव करना है area of trapezium one upon two into sum of parallel side and distance in between them के बराबर होता है। तो हम कैसे प्रूव करेंगे इसे देखते हैं। हमें गिवन क्या क्या है, हमें दे रखा है ए बी सी डी एक ट्रेपेजियम है, इसमें A B parallel to C D है and C M is perpendicular to A B और सी एम हमारी हाइट है। हमें टू प्रूव क्या करना था, टू प्रूव करना है हमें area of trapezium is equal to one upon two into sum of parallel side A B plus C D into height. Height हम इसमें ले सकते हैं एच। कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन हमने ड्रॉ किया, ड्रॉ करने के लिए हम क्या ए एल लिया, A L perpendicular to D C, एक ए एल लाइन ड्रॉ की जो कि परपेंडिकुलर होगी बी सी के, and meet at C D, जो सी डी पे जाकर के मीट कर रही होगी। एंड सेकंड हमने उसे ज्वाइन किया ए सी से, और जो ए सी को ज्वाइन कर रही है, ए सी को ज्वाइन करने के बाद हमने ए सी को ज्वाइन किया। अब हम देख सकते हैं कि जो एरिया ऑफ ट्रैप, ट्रेपेजियम है क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी है वो दो ट्रायंगल के बराबर हो रहा है। पहला area of triangle A B C and area of triangle A C D, इन दोनों के फॉर्म में हो रहा है। तो देखिए तुम्हारे पास area of triangle A B C जो है वन अपॉइंट टू बेस उसका ए बी है और हाइट उसकी सी एम है, तो one upon two A B into C M.
And area of triangle A C D equal to one upon two D C into A L. अब देखिए, हम जैसा कि जानते हैं हाइट सेम होती हैं दो पैरेलल लाइंस में, तो हमारा A L become equal to C M, A L and C M आपस में, ए एल एंड डी सी आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो हमारे पास क्या होता है, one upon two into A B plus C D into height. हमने ए एल और सी एम को इक्वल कर लिया हाइट के बराबर, तो हमारा एरिया ऑफ ट्रेपेजियम क्या मिला हमें, area of trapezium become equal to one upon two sum of parallel side into distance in between them. Theorem number 12, area of rhombus is equal to one upon two into product of diagonals. जो एरिया ऑफ रोम्बस होता है one upon two and product of diagonals के बराबर होता है। तो हमें दे रखा है कि ए बी सी डी एक रोम्बस है, उसके diagonal A C and B D हैं जो कि पॉइंट ओ पर इंटरेक्ट करते हैं। हमें प्रूव करना है area of rhombus A B C D is equal to one upon two into A C into B D prove करना है। तो हमें प्रूफ देखिए, सिंस जैसा हमें पता है डायगोनल जो होते हैं परपेंडिकुलरली इंटरसेक्ट करते हैं एक दूसरे के, तो हमारे पास दो ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट होते हैं और पहला ट्रायंगल तो हम निकाल सकते हैं, तो इसलिए एरिया ऑफ रोम्बस दो ट्रायंगल के सम के बराबर होगा। Area of rhombus equal to area of triangle A B C plus area of triangle A C D. तो इसमें हमें ए सी, जो हमारी लाइन ए सी है वो दोनों में कॉमन मिल रही है, तो हम ए सी कॉमन ले लिया। अब हमें अंदर बचा one upon two into A C into B O plus D O, और बी ओ और डी ओ मिला करके मिलता है बी डी, बी ओ और डी ओ मिला करके मिलता है बी डी। तो one upon two A C into B D, और ए सी एंड बी डी जो है डायगोनल का प्रोडक्ट हैं, दोनों डायगोनल्स हैं, तो हम कह सकते हैं one upon two into product of diagonals. तो area of rhombus is equal to one upon two product of diagonals. ये हमारे कुछ थ्योरम्स थे जिन्हें हमने आपको बताया। इन थ्योरम को करने के बाद आपकी बुक में बहुत सारे सवाल दे रखे हैं जिन्हें आपको गो थ्रू करना है, और हम इन सभी सवालों को आपको क्लासरूम में कराएंगे वन बाय वन करके। यहाँ पे हमने आपको केवल इस चैप्टर के थ्योरम्स के बारे में इंट्रो दिया है, और इसके जो चैप्टर्स हैं इन्हें आप बाय ओन एक्सरसाइज एनसीईआरटी की एक्सरसाइज को आप खुद कीजिए, और जो डाउट हो वो कमेंट सेक्शन में हम तक पहुंचाइए और हम उनके सवालों के जवाब आपको पहुंचाएंगे। और जैसा कि हमने आपको बताया है कि आप इस ऑडियो बुक को पढ़ते समय आप दो बार पढ़ें इसे, एक चैप्टर शुरू होने से पहले और एक चैप्टर खत्म होने के बाद।
अब हम कुछ फैक्ट एंड फॉर्मूले को रिवाइज कर लेते हैं जल्दी जल्दी से। पहला, एरिया ऑफ parallelogram जो होता है बेस इंटू हाइट के बराबर होता है। Area of triangle one upon two base into height होता है। Area of trapezium one upon two sum of parallel side into distance in between them के बराबर होता है। Area of rhombus one upon two product of diagonal होता है। अब देखो कुछ हमने थर्ड बोर्ड बनाई थी वो पढ़ते हैं। Parallelogram on the same base and between same parallel are equal area, and parallelogram and rectangle on the same base and between the same parallel are equal area, and similarly triangle on the same base and between same parallel also have equal area, and if triangle and parallelogram are on the same base and same parallel and same base, then the area of triangle become equal to 1 upon 2 half of area of parallelogram. इसी तरीके से a diagonal of a parallelogram divide और into a parallelogram into it, हाँ, एक डायगोनल जो होता है parallelogram का उसे दो इक्वल एरियाज में डिवाइड करता है। जैसे इसमें हमने एबीसीडी को देखा है और इन parallelogram एबीसीडी जो ए सी है वो दो इक्वल एरिया में डिवाइड करता है, तो area of, area of triangle ABC become equal to area of triangle ADC. इसी तरीके से diagonal of parallelogram divide it into four triangle of each equal area. मतलब से डायगोनल जो होते हैं parallelogram के वो फोर इक्वल एरियाज में भी डिवाइड करते हैं। हम कह सकते हैं area of triangle A O B is equal to area of triangle C O D, area of triangle A O D and area of triangle B O C. इस तरीके से a median A D of a triangle divide it into two equal area. मतलब एक मीडियन जो होती है वो भी एक ट्रायंगल दो इक्वल एरियाज में डिवाइड करती है। मतलब यहाँ पे देखिए area of triangle A B D become equal to area of triangle A C D. इसी तरीके से if the median of a triangle intersect at G, जिसे हम सपोज करते हैं जो मीडियन होती है इंटरसेक्ट करती है जी पॉइंट पर, तो area of triangle A G B, area of triangle A G C and area of triangle B G C is equal to one third होगा area of triangle A B C की। इसी के साथ हमारे इस चैप्टर के लिए हमारी तरफ से आपके लिए इतना ही है। आप इस चैप्टर के थ्योरम लगाइए, क्वेश्चन कीजिए और अगर आपको कोई डाउट आता है तो हमसे क्लियर कीजिए, हम आपके सारे डाउट को क्लियर करेंगे। इसी के साथ धन्यवाद।